नमस्कार दोस्तों, मैं ramkailash yadav. दोस्तों हमारे pratapgarh blogs चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों हम बात करते हैं हमारे पालतू पशु गाय भैंस को ऐसा दोस्तों अक्सर देखने को मिलता है कि वो पतला गोबर करने लगती हैं। तो दोस्तों आज हम बताएंगे पतला गोबर किस कारण से करती हैं और पतला गोबर का इलाज भी बताएंगे। अगर आपके पालतू पशु गाय भैंस पतला गोबर कर रही हैं तो दोस्तों आज हम आपको उसके इलाज के बारे में भी बताएंगे और उसके कारण के बारे में भी बताएंगे, किस कारण से हमारे पालतू पशु गाय भैंस पतला गोबर करते हैं। दोस्तों सबसे जो पहला कारण है वो दोस्तों ये है कि अत्यधिक ठंडी पड़ने के कारण भी दोस्तों हमारे जो पालतू पशु गाय भैंस होते हैं पतला गोबर करने लगते हैं। कभी कभी दोस्तों ऐसा भी देखने को मिलता है कि अत्यधिक गर्मी पड़ने के कारण भी दोस्तों जो है हमारे पालतू पशु गाय भैंस पतला गोबर करने लगते हैं। तो दोस्तों हम इसके बारे में भी बताएंगे, जो इसका इलाज है, इसका उपाय क्या है, आप किस तरह से आपको उपाय करना है कि पतला गोबर ना करें और वो सही हो जाए। और दोस्तों जो तीसरा कारण होता है जो पतला गोबर करने का, कभी कभी दोस्तों ऐसा भी देखने को मिल जाता है कि जैसे आप लोग जो है कभी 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 जो है अत्यधिक राशन दे देते हैं तो उससे भी दोस्तों उनका क्या है कि हाजमा थोड़ा गड़बड़ हो जाता है, पतला गोबर करने लगती हैं। तो दोस्तों ये तो हो गया कारण कि किस कारण से जो है पतला गोबर करती हैं। तो इसका उपाय किस तरह आपको करना है। दोस्तों अगर आपके गाय भैंस जो है पतला गोबर कर रही है तो सबसे पहले दोस्तों आपको ये करना है कि उन्हें सानी बिल्कुल नहीं खिलाना है। सानी बोले दोस्तों जैसे पानी के साथ में चारा राशन सब मिलाकर दिया जाता है, जैसे राशन हो गया, पानी उसमें मिला दिया एक बाल्टी दो बाल्टी, तो इस तरह दोस्तों बिल्कुल नहीं करना है। अगर आपके पालतू पशु गाय भैंस के पेट में गड़बड़ी है या पतला गोबर कर रही हैं तो उन्हें दोस्तों आपको बिल्कुल जो है सानी खिलाना ही नहीं है। उन्हें आपको सूखा चारा देना है, दो दिन चार दिन तक। दाना भी दे सकते हैं जो है हिसाब से, जो उसका एक माप के अनुसार दे सकते हैं दाना। तो दोस्तों अगर उससे जो है अत्यधिक दाना खाने की वजह से पेट में गड़बड़ी हुआ है तब आप दाना कम कर सकते हैं। मतलब कई कारण से दोस्तों ऐसा हो जाता है कि पेट में गड़बड़ी पाई जाती है। और दोस्तों उसके बाद उन्हें हरा चारा भी बंद कर दें दो दिन चार दिन के लिए। तो दोस्तों तुरंत ही जो है उसका हाजमा सही हो जाएगा और पतला जो गोबर कर रही है वो भी ठीक हो जाता है। तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट टाइम फिर हमारे को अच्छा वीडियो अपलोड होगा। दोस्तों आपको मन कोई सवाल है, सुझाव है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks दोस्तों वीडियो वॉच करने के लिए।